हेलो दोस्तों कैसे हैं आप आज हम बात करें एतिस का अलेवंध भागिज में हम देखें कि सिग्मन फ्राइट के विचार यह एक मनो वेग्यानिक थे जिन्होंने बताया कि मनुस्य के अंदर अंतरात्मा नहीं होती है अंतरात्मा किन अधारों पर काम करती है उसको इन्होंन एक्स्प्लेइन किया इन्होंने अंतर मनो वेग्यान की अस्थापना की तो आज चलिए इनके विचारों को समझते हैं और देखते हैं कि मनुस्य के विचार कैसे काम करते हैं सिग्मन फ्राइट तो पहले हम देखते हैं कि मनुस्य का ज्यान कैसे होता है मनुस्य का जो भी रूप में विक्सित होता है ऐसा नहीं है कि एक इंसान में जो है वो दूसरे इंसान में भी वह अलग-लग लोगों में अलग-लग रूप में विक्सित होता है यह माता-पिता पासपड़ोस के लोगों विद्याले या परसेचर संस्थान अन चीजों पर भी डिपेंड करता है उसके behavior इसी से निर्थारित होते है इड, ego, super ego इनी तीन चीजों पर निर्थारित होते हैं मनुष्य के बेवार तो हम पहले देखें अगर इड क्या होता है इड होता है ऐसी इच्छा जिसके हमें तत्काल आओ सकता होती है जिसको हम पूरती करने के कुछ भी कर सकते है इड जैसे कि एक बच्चे के अंदर खाने की लालत वो हो गई इड हमें तुरंत किसी भी चीज को पूरा करने की इच् पेरेंट्स बोलते हैं कि पड़ो उसके घर जाओ तो कुछ खाया मत करो ऐसे में क्या होगा एक बार दो बार समझाते हैं में आदत पढ़ जाती है उसको कि हम नहीं खाएंगे लेकिन अंदर से उसका जो इडियो होता है यह करता है नहीं खा लो तुम खाओ और जल्दी खाओ इसको या शूपर गुब बलता है नहीं खाना नहीं यह तुम्हें कि तो ऐसे में दोनों में फसके रह जाता है इंसान एक छोटा बच्चा है बड़े इंस लोगों में भी यह समस्या होती है जैसे कि अरेंज मैरेज या फिर इन्टरकाष्ट मैरेज लेते हैं यहां पर इं है यह जहाएं तो दोनों को कहते हैं में डोनों को समझे। परनश को ज्यादा तवज्य। देते हैं इसमें सर्टिविटीस जदा होती अबजेटिवीटीस होती है लेकिन सूपर इगो में सब्जेक्टिवीटी दोनों अलग लगस्तर की होती है कुछ लोगों सब्जेक्टिवीटी ज्यादा होती है बैलैंस बनाके चलते हैं अगर मुझे कोई किसी चीज को खाने का पसंद है मतलब मुझे खाने कोई चीज पसंद है तो मैं थोड़ा सा खालूंगा इच्छा के पूर्ती भी हो जाए और समाज में इंसल्ट भी नहों तो ऐसे मैनेज करके चलने के स्थितिक हो गते इगो अब आगे देखते हैं इसमें इन्हों ने बोला सिवन फ्राइड ने कि एड होता है यह जन्मजात होता है जब इंसान पैदा होता है तब इसी यह उसके अंदर रहता है जैसे एक छोटा बच्चा पैदा होता है तो वह मा के दूद के लिए रोता है उसको चाहिए ही चाहिए एक छोटे बच्चे के सामन उसकी मा गिर जाती है तो उसको तकलीप नहीं होता है वो हसने लगता है जबकि मा को चोट लगा हो माली जी एक यमपल के रूप में चलते हुए दो एक बच्चा अपनी मा के साथ चल लाया उसकी मा गिर गई तो छोटा बच्चा उसको नहीं समझे सूपर इगो उसके अंदर होने लगता होने हो चुछद हो अब उसके अंदर सूपरीगो स्कार्वाइशित होने होने लगता है कहीं ना कहीं ज्यादा सूपर इगो भी विख्सित होना बस मनुस्य की उसकी क्वालिटी को निर्भर सब्सक्राइब करता अपने बच्पन को बच्पन के तरह जीना ज्यादा वेतर है और जैसे इंसान बड़ा होने लगे तो सूपर इगो विक्सित होना जरूरी है लेकिन आजकल जिस तरह का कल्चर बन गया है बच्चा पैदा ही हुआ उसको गेम मिल गया खिलने के लिए बच्चा पैदा हुआ उ है अगज को समझता है आदमी तुलात्मक रूप में अध्यान कर पता है तो होता है एक बहतर नीड़ा लेने वाला विक्सित होता है लेकिन आजके कल्चर में एड़ तो उतना अच्छा से विक्सित नहीं हो पता है लेकिन सूपर इगो उस पर हाभी हो जाता है माब सिखात से देखो यह लोग गंदे होते हैं यह लोग अच्छे होते हैं यह बुरा होता है वह अच्छा होता है ऐसे उसके अंदर पहले भर देते हैं वह समाज में घुल मिलके जी नहीं पता है समाज की डाइबरसिटी को समझ दे सोबाता है ऐसे हिम होता कि आ और नीडर लेगा तो किसी एक ही पचको लेगा और वह वह विलस्ग मोबिल इंचिंग एक हिस्सा बनेगा भी तंत्र का एक हिस्सा नीड़े लगा तो सिंगमन फ्रायट जी ने बोला कि वेक्टी के सारे नीड़े उसके इन ही तिनों पर निर्भर करते अगर किसी के अंदर इड़ ज्यादा है तो रिजिट रहेगा उसको चाहिए तो भस उसके लिए चोरी करना पड़े मडर करना पड़े कर देगा जिसके अंदर इड ज्यादा विक्सित हो हावी हो लेकिन जिसके अंदर सूपर इगो हो वो कंट्रोल करेगा सही सूड व्यक्ति होगा और सूपर इगो जिसके अंदर होगा वो सही सूड होगा इड जिसके अंदर होगा वो situation को देखते हुए काम करेगा कोई चीज गलत है नहीं करेगा अगर कोई चीज फायदे मंद है थोड़ी सी गलत है तो कर लेगा जिसे ब्यापक लोगों को नुकसान ना हो उसको कर लेगा ये चीजों को समझते हुए करेगा सोंच समझ के काम करेगा सही निड़ा लेगा तो सिमन फ्राइड जी ने यही बोला कि इड इगो सूपर इगो इन्ही तीनों चीज़ों पर मिलके बेख्ति के अंतरना अत्मा विक्सित होती है कुछी काम को करें न करें इसी पर निर्वर होती है इड इगो सूपर इगो पर तो आज के लिए बस इतने ओके थेंक यू